सभी को नमस्कार, मैं मनोज मिश्रा आपके अपने YouTube channel पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, पिछले कुछ दिनों से एक डिमांड आ रही थी कि पिछली रीट भर्ती परीक्षा में संस्कृत के पेपर में जो संस्कृत के तीस प्रश्न आते हैं उनमें भारत में शिक्षा से संबंधित आयोगों के बारे में तीन प्रश्न कर लिए गए थे, तो क्यों ना प्रमुख शिक्षा आयोगों, समितियों, नीतियों, घटनाओं के संबंध में एक वीडियो बनाया जाए, ऐसी डिमांड लगातार आ रही थी। तो उस डिमांड को पूरा करने के लिए आज मैंने आपके सामने इसी प्रकरण से संबंधित एक वीडियो बनाया है। इस वीडियो में आप देखेंगे कि भारत में शिक्षा से संबंधित प्रमुख नीतियाँ कौन-कौन सी अब तक बनी हैं, प्रमुख समितियाँ कौन-कौन सी गठित हुई हैं, कौन-कौन से आयोग बनाए गए हैं या शिक्षा से संबंधित घटनाएँ कौन सी प्रसिद्ध हुई हैं, इन सब के बारे में इस वीडियो में हम पढ़ेंगे। तो देखिए, सबसे पहले हम चलते हैं सत्रह सौ इक्यासी ईस्वी में। प्रश्न आ सकता है कि वारेन हेस्टिंग्स द्वारा कोलकाता में मदरसे की स्थापना करते हुए भारत में एक शिक्षा की अलग जगह गई थी, शिक्षा की शुरुआत की गई थी। तो इस कोलकाता में मदरसे की स्थापना कब हुई? तो घटना वर्ष है सत्रह सौ इक्यासी ईस्वी। इसी मदरसे को मोहम्मद ला कॉलेज कोलकाता के नाम से भी जाना जाता है। दूसरा प्रश्न आता है, जे डंकन के द्वारा कोलकाता में संस्कृत कॉलेज की स्थापना की गई थी कब? तब इसका उत्तर होगा सत्रह सौ इक्यानवे ईस्वी। मदरसे की स्थापना सत्रह सौ इक्यासी ईस्वी और संस्कृत कॉलेज की स्थापना सत्रह सौ इक्यानवे ईस्वी। अगला प्रश्न है, चार्टर एक्ट के द्वारा शिक्षा के लिए एक लाख रुपए का वार्षिक आवंटन शुरू किया गया था। कौन सा चार्टर एक्ट है, ये कब बना था? तो इसका उत्तर होगा अठारह सौ तेरह ईस्वी का जो चार्टर एक्ट है उसके तहत भारत में शिक्षा के लिए एक लाख रुपए वार्षिक बजट का आवंटन करने की घोषणा की गई थी अठारह सौ तेरह में। <clears throat> फिर प्रश्न आता है कि भारत में लोक शिक्षा समितियों का गठन किस वर्ष में हुआ था? भारत में लोक शिक्षा समितियों का गठन किस वर्ष हुआ था? तो इसका उत्तर होगा अठारह सौ तेईस ईस्वी। लोक शिक्षा समितियों का गठन अठारह सौ तेईस ईस्वी है। फिर अगला प्रश्न है, लॉर्ड मेकाले शिक्षा समिति का गठन कब हुआ था या लॉर्ड मेकाले की शिक्षा समिति रिपोर्ट कब प्रस्तुत की गई थी? तो इसका उत्तर है अठारह सौ पैंतीस ईस्वी। देखिए, ये शिक्षा नीति क्यों प्रसिद्ध है, इसमें देखें तो लॉर्ड मेकाले ने ऑकलैंड द्वारा प्रतिपादित निस्पंदन सिद्धांत के आधार पर वर्ग विशेष को शिक्षा देने की बात कही थी कि वर्ग विशेष के आधार पर शिक्षा की योजनाएं बनाई जाए। इनको भारत में आधुनिक भारतीय शिक्षा का जनक भी कह दिया जाता है। लॉर्ड मेकाले जो हैं उनकी शिक्षा नीति के कारण इनको आधुनिक भारतीय शिक्षा का जनक भी कहा जाता है। एक जगह है इन्होंने लिखा है, क्या लिखा है कि हमें एक ऐसा बाबू तैयार करना है जो शकलो सूरत से भारतीय हो एवं अक्ल से अंग्रेज हो। इन्होंने जो शिक्षा नीति भारत में चलाई वो केवल अंग्रेजों के लिए बाबू तैयार करने की नीति थी। तो हमें एक ऐसा बाबू तैयार करना है जो शकलो सूरत से तो भारतीय होना चाहिए एवं अक्ल से वो अंग्रेज हो। इस प्रकार की शिक्षा नीति की शुरुआत करने वाले हैं लॉर्ड मेकाले। फिर आता है वुड डिस्पेच या वुड घोषणा पत्र कब लागू हुआ था, कब घोषणा हुई थी? तो इसका उत्तर होगा अठारह सौ चौवन ईस्वी। वुड डिस्पेच या वुड घोषणा पत्र कब लागू हुआ था? अठारह सौ चौवन में। इस वुड के घोषणा पत्र को भारतीय शिक्षा के इतिहास में भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा नाम से भी पुकारा जाता है। कभी आ जाए भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा किसको कहा जाता है? तो वुड घोषणा पत्र को कहा जाता है। और ये कब लागू हुआ था? अठारह सौ चौवन में। फिर अगला प्रश्न है, लॉर्ड मेयो के द्वारा प्रशासनिक विकेंद्रीकरण की संरचना कब लागू हुई थी? लॉर्ड मेयो के द्वारा प्रशासनिक विकेंद्रीकरण की संरचना 1870 ईस्वी में लागू की गई थी। इसके तहत क्या हुआ था? तो इसके तहत ब्रिटिश सरकार ने निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा लागू करने का विचार किया था कि भारत में भी निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा लागू की जाए। तो ये 1870 ईस्वी का प्रशासनिक विकेंद्रीकरण संरचना का सिद्धांत है जो लॉर्ड मेयो ने प्रस्तुत किया था। अजमेर में एक मेयो के नाम पर कॉलेज है, मेयो कॉलेज। तो अजमेर में मेयो कॉलेज की स्थापना कब हुई थी? तो इसका उत्तर है अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी। कुछ पुस्तकों में अठारह सौ बहत्तर भी लिखा हुआ मिलता है, लेकिन ध्यान देंगे अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में मेयो कॉलेज की नींव डाली गई थी और शुरुआत है वो अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी में हुई थी। अगला प्रश्न है, हंटर आयोग की स्थापना कब हुई थी? हंटर आयोग कब बना था? तो इसका उत्तर है अठारह सौ बयासी ईस्वी। हंटर आयोग अठारह सौ बयासी में बना था। इस आयोग ने क्या सुझाव दिया था? तो इस आयोग ने प्राथमिक शिक्षा को राज्यों को सौंपे जाने की सिफारिश की थी कि जो प्राथमिक शिक्षा का कार्य है वो केंद्र से हटा करके राज्यों को सौंप दिया जाए। इसी हंटर आयोग को भारतीय शिक्षा आयोग के नाम से भी जाना जाता है। मूलतः इसका गठन है वो भारतीय शिक्षा आयोग के नाम से ही किया गया था, लेकिन हंटर इसके अध्यक्ष थे। हंटर अध्यक्ष होने के कारण ये हंटर आयोग के नाम से प्रसिद्ध हो गया।
हंटर के द्वारा क्या-क्या सिफारिशें प्रस्तुत की गई थी? मुख्य रूप से एक तो ये हो गई कि प्राथमिक शिक्षा राज्यों को सौंपी जाए। इसके अलावा इन्होंने जो सिफारिशें की भारतीय शिक्षा आयोग ने या हंटर आयोग ने, वो है कि प्राथमिक शिक्षा व्यवहारिक होनी चाहिए, प्राथमिक शिक्षा देसी भाषा मातृभाषा में ही होनी चाहिए, शैक्षिक रूप से पिछड़े क्षेत्रों में शिक्षा विभाग स्थापित हो, यानी शिक्षा केंद्र विद्यालय है वो शैक्षिक रूप से पिछड़े क्षेत्रों में खोले जाएं, धार्मिक शिक्षा को प्रोत्साहन नहीं दिया जाए, धार्मिक शिक्षा को प्रोत्साहन नहीं मिले, बालिकाओं के सरल पाठ्यक्रम व निःशुल्क शिक्षा की व्यवस्था हो, बालिकाओं के लिए सरल पाठ्यक्रम होना चाहिए और निःशुल्क शिक्षा की व्यवस्था भी होनी चाहिए, देसी शिक्षा के पाठ्यक्रम में परिवर्तन न करके पूर्ववत चलने दिया जाए। जो स्थानीय पाठ्यक्रम देसी यानी स्थानीय भारतीय पाठ्यक्रम जो चल रहे हैं उनको यथावत ही रखा जाए, उनमें कोई विशेष परिवर्तन नहीं किया जाए। ये सभी सिफारिशें हंटर आयोग, भारतीय शिक्षा आयोग के द्वारा की गई थी और भारतीय शिक्षा आयोग की स्थापना अठारह सौ बयासी में हुई थी। उसके बाद चलें तो बड़ौदा नरेश शिवाजी थे, शिवाजी गायकवाड़ जिनका नाम है, बड़ौदा नरेश शिवाजी गायकवाड़ के द्वारा अपनी रियासत में निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा लागू की गई थी। कब लागू की गई थी? तो इसका उत्तर है 1906 ईस्वी। फिर अगला प्रश्न, गोपाल कृष्ण गोखले के द्वारा संपूर्ण भारत में निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा लागू करने की मांग की गई थी। गोपाल कृष्ण गोखले के द्वारा संपूर्ण भारत में निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा लागू करने की मांग की गई थी। कब की गई थी? उत्तर होगा 1910 ईस्वी में। अगला है, अखिल भारतीय शिक्षा सम्मेलन वर्धा, महाराष्ट्र में है वर्धा, इसमें अखिल भारतीय शिक्षा सम्मेलन का आयोजन हुआ था। कब हुआ था? तो उत्तर होगा उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में। अखिल भारतीय शिक्षा सम्मेलन वर्धा का आयोजन कब हुआ था? उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में। इसके बारे में विशेष देखें तो इस सम्मेलन की अध्यक्षता किसने की थी? तो महात्मा गांधी जी ने इसकी अध्यक्षता की थी। और इसी सम्मेलन में गांधी जी ने बुनियादी शिक्षा, जिसको हम बेसिक शिक्षा भी कहते हैं, वर्धा योजना भी कहते हैं, तो बुनियादी शिक्षा, बेसिक शिक्षा, वर्धा योजना का प्रस्ताव या उसकी रूपरेखा है वो इसी सम्मेलन में प्रस्तुत की गई थी। इस सम्मेलन में गांधी जी ने प्रत्येक भारतीय नागरिक को प्रारंभिक शिक्षा उपलब्ध कराने की मांग भी की थी कि भारत का जो प्रत्येक नागरिक है उनको प्रारंभिक स्तर की शिक्षा अवश्य मिलनी चाहिए। इस प्रकार की मांग उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी के अखिल भारतीय शिक्षा सम्मेलन में की गई थी।
फिर देश आज़ाद हो गया। आज़ाद होने के साथ ही हमारा नया संविधान बनाया गया। उस संविधान में भी निःशुल्क शिक्षा, अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान हुआ। उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ादी मिली, 1950 में संविधान लागू हुआ। उसमें भारतीय संविधान के भाग चार, जिसको अपन नीति निदेशक तत्वों को शामिल करते हैं उस भाग चार में, उसमें अनुच्छेद 45 है। उस अनुच्छेद 45 में निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का उल्लेख किया गया है। संविधान में देखें तो निःशुल्क अनिवार्य शिक्षा का उल्लेख निदेशक, नीति निदेशक तत्वों में किया गया है, भाग चार में किया गया है, अनुच्छेद 45 में किया गया है। उसके बाद में 1948 ईस्वी है, इसमें आचार्य नरेंद्र देव समिति उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा नरेंद्र देव समिति का गठन हुआ था। हालांकि गठन उन्नीस सौ सैंतालीस में हो गया था, उसकी रिपोर्ट 1948 में आई। इस रिपोर्ट में क्या हुआ था, बहुविध मूल्यांकन की अनुशंसा कि बहुविध अनेक प्रकार का मूल्यांकन होना चाहिए। तो नरेंद्र देव समिति के द्वारा बहुविध मूल्यांकन की अनुशंसा कब की गई थी, तो उत्तर होगा 1948 ईस्वी। इसी 1948-49 ईस्वी में विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग की स्थापना भी हुई थी। एक तो विश्वविद्यालय अनुदान आयोग है, एक विश्वविद्यालय शिक्षा आयोग है, विश्वविद्यालय यूनिवर्सिटी एजुकेशन कमीशन, इसकी स्थापना 1948 में हुई थी और रिपोर्ट है वो उन्नीस सौ उनचास में प्रस्तुत की गई थी। फिर उन्नीस सौ बावन तिरपन ईस्वी में माध्यमिक शिक्षा आयोग का गठन किया गया था मुदालियर की अध्यक्षता में, जिसके कारण इसको मुदालियर आयोग भी कह सकते हैं। तो मुदालियर आयोग या माध्यमिक शिक्षा आयोग का गठन तो हुआ था उन्नीस सौ बावन में और रिपोर्ट प्रस्तुत की गई थी उन्नीस सौ तिरपन में, इसलिए हम इसको उन्नीस सौ बावन तिरपन कह देते हैं। गठन पूछें तो उन्नीस सौ बावन उत्तर है, रिपोर्ट प्रस्तुतिकरण है वो उन्नीस सौ तिरपन में हुई थी। रिपोर्ट में क्या कहा गया था कि सामाजिक अध्ययन को एक अलग विषय के रूप में पाठ्यक्रम में शामिल किया जाए, ऐसी सिफारिश करने वाला आयोग कौन सा है, तो वो मुदालियर आयोग, माध्यमिक शिक्षा आयोग है। उसके बाद में उन्नीस सौ बावन तिरपन ईस्वी में विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यूजीसी की स्थापना की गई थी। यूजीसी विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन, इसकी स्थापना कब हुई थी? 28 दिसंबर उन्नीस सौ तिरपन को तो इसकी स्थापना की गई थी और 1956 में इसको स्वायत्तता प्रदान की गई कि ये स्वायत्तशासी निकाय होगा। तो उन्नीस सौ तिरपन में स्थापित हुआ, उन्नीस सौ छप्पन में इसको स्वायत्तता प्रदान की गई थी। फिर राजस्थान की ओर थोड़ा बढ़ते हैं। उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी का घटनाक्रम है। राजस्थान में राजस्थान माध्यमिक शिक्षा अधिनियम उन्नीस पारित किया गया था और इसी अधिनियम के तहत माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की स्थापना भी उन्नीस सौ सत्तावन में हुई थी। सबसे पहले माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की स्थापना जयपुर में उन्नीस सौ सत्तावन में की गई थी और बाद में लगभग चार साल बाद उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में इसको अजमेर स्थानांतरित किया गया था। तो ये राजस्थान का माध्यमिक शिक्षा अधिनियम है जो उन्नीस सौ सत्तावन के नाम से जाना जाता है। फिर प्रश्न आ जाता है एनसीईआरटी राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद नई दिल्ली की स्थापना कब हुई थी? तो इसका उत्तर होगा उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी। एनसीईआरटी की स्थापना उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में हुई थी। फिर आता है कोठारी आयोग कब बना था? कोठारी आयोग को उन्नीस सौ चौंसठ छियासठ के नाम से जाना जाता है। दौलत सिंह कोठारी इसके अध्यक्ष थे, जिसके कारण से इसको कोठारी आयोग भी कहते हैं। वैसे इसका मूल नाम था राष्ट्रीय शिक्षा आयोग। राष्ट्रीय शिक्षा आयोग है। कोठारी अध्यक्ष होने के कारण इसको कोठारी आयोग भी कह देते हैं। इसकी स्थापना तो उन्नीस सौ चौंसठ में की गई थी और रिपोर्ट प्रस्तुतिकरण उन्नीस सौ छियासठ में हुआ था। उन्नीस सौ छियासठ में इसने अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की थी। इसकी मुख्य जो सिफारिश है वो त्रिभाषा सूत्र के नाम से जानी जाती है। प्रथम भाषा, द्वितीय भाषा, तृतीय भाषा, इसका सुझाव है वो कोठारी आयोग के द्वारा दिया गया था। उसके बाद में कोठारी आयोग जो राष्ट्रीय शिक्षा आयोग है उसी के द्वारा एक विशेष सिफारिश, सिफारिशें सभी छियासठ में आई थी, उनमें एक विशेष सिफारिश है प्राथमिक शिक्षा में बाह्य परीक्षाओं की समाप्ति की अनुशंसा, कि प्राथमिक शिक्षा में केवल आंतरिक मूल्यांकन होना चाहिए, बाह्य मूल्यांकन नहीं हो। तो प्राथमिक शिक्षा में बाह्य परीक्षाओं की समाप्ति की अनुशंसा करने वाला आयोग तो कौन सा है? उत्तर होगा कोठारी आयोग या राष्ट्रीय शिक्षा आयोग। और कब की गई थी? उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में की गई थी। फिर उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी का वर्ष आता है, इसी में भारत में प्रथम राष्ट्रीय शिक्षा नीति की घोषणा की गई। जैसे अभी नई शिक्षा नीति की घोषणा 2020 में हुई है, वैसे ही प्रथम राष्ट्रीय शिक्षा नीति है वो उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में घोषित हुई थी। जो उन्नीस सौ छियासठ में कोठारी आयोग ने अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की, उसी रिपोर्ट के आधार पर भारत में प्रथम राष्ट्रीय शिक्षा नीति की घोषणा उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में की गई थी। उस समय श्रीमती इंदिरा गांधी भारत की प्रधानमंत्री थी, तो श्री इंद्र, श्रीमती इंदिरा गांधी के प्रधानमंत्रित्व काल में उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में प्रथम राष्ट्रीय शिक्षा नीति की घोषणा कोठारी आयोग की द्वारा प्रस्तुत जो रिपोर्ट्स है, अनुशंसाएं हैं, उनके आधार पर की गई थी। इस नीति में क्या घोषित किया गया था? इस प्रथम राष्ट्रीय शिक्षा नीति द्वारा मूल्यांकन के उपकरणों की गुणवत्ता में सुधार पर बल दिया गया था और इसने शुरू शुरू में ten plus two plus three शिक्षा पद्धति को भी जोड़ने की सिफारिश की थी। हालांकि शुरू आगे इसको उन्नीस सौ छियासी की नीति में लागू किया गया, लेकिन नामकरण वहीं पर कर दिया गया था।
फिर उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी का समय आता है, इसमें एक समिति का गठन हुआ, वी के आर वी राव समिति। वी के आर वी राव समिति का गठन किस वर्ष हुआ था? उन्नीस सौ इकहत्तर में हुआ था। इसकी मुख्य सिफारिश क्या थी? तो इसकी मुख्य सिफारिश है, इस समिति के द्वारा आंतरिक व बाह्य मूल्यांकन को प्रमाण पत्र में अलग-अलग अंकित करने की सिफारिश की गई थी कि आंतरिक मूल्यांकन, बाह्य मूल्यांकन के आधार पर जो भी अंकन होता है उसको प्रमाण पत्र दिया जाए तो उसमें अलग-अलग अंकित किया जाए। ये सिफारिश उन्नीस सौ इकहत्तर में वी के आर वी राव समिति के द्वारा की गई थी। फिर उन्नीस सौ पचहत्तर ईस्वी का समय आता है। उन्नीस सौ पचहत्तर में एन सी ई आर टी के द्वारा आंतरिक मूल्यांकन पर अधिक बल दिया गया। एन सी ई आर टी के द्वारा आंतरिक मूल्यांकन पर बल किस वर्ष में दिया गया, ये प्रश्न पिछली बार पूछ लिया गया था, तो इसका उत्तर होगा उन्नीस सौ पचहत्तर ईस्वी। शिक्षा से संबंधित चट्टोपाध्याय समिति का कार्यकाल क्या है? तो वो है उन्नीस सौ तिरासी से पचासी ईस्वी। उन्नीस सौ तिरासी में चट्टोपाध्याय समिति का गठन हुआ था और उन्नीस सौ पचासी में इसने अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की थी। चट्टोपाध्याय समिति उन्नीस सौ तिरासी में गठित हुई थी, उन्नीस सौ पिचासी में इन्होंने अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की थी और इसी की रिपोर्ट के आधार पर अपनी राष्ट्रीय शिक्षा नीति एन पी ई उन्नीस सौ छियासी बनाई गई थी, जो दूसरी शिक्षा नीति अपन कह सकते हैं। प्रथम शिक्षा नीति उन्नीस सौ अड़सठ में श्रीमती इंदिरा गांधी के प्रधानमंत्रित्व काल में बनी। फिर श्री राजीव गांधी प्रधानमंत्री थे, उनके प्रधानमंत्रित्व काल में राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी लागू की गई। एन पी ई जिसको कहते हैं, फुल फॉर्म होगा एन पी ई का नेशनल पॉलिसी ऑन एजुकेशन। ये कई बार आ जाता है, फुल फॉर्म क्या है, एक तो नेशनल पॉलिसी ऑफ एजुकेशन और एक आ जाए नेशनल पॉलिसी ऑन एजुकेशन, तो ऑन एजुकेशन सही होगा। और इसी नीति के तहत ten plus two plus three की शिक्षा संरचना को लागू किया गया था। पहले दसवीं तक की शिक्षा, फिर दो वर्ष उच्च माध्यमिक शिक्षा और तीन वर्ष की कॉलेज शिक्षा। तो ten plus two plus three इसकी संरचना राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी के तहत लागू की गई थी। उसके बाद में आता है कि भारत में आचार्य राममूर्ति समिति का गठन कब हुआ था? तो आचार्य राममूर्ति समिति का गठन उन्नीस सौ नब्बे में हुआ था। पूरी तारीख देखें तो सात मई उन्नीस सौ नब्बे को इस समिति का गठन किया गया था। इस समिति का गठन क्यों किया गया था? वो है नई शिक्षा नीति जो उन्नीस सौ छियासी में बनाई गई थी उसमें संशोधन करने के सुझाव देने के लिए इस समिति का गठन किया गया था कि इस राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी में क्या कमियां रह गई हैं, इनमें क्या सुधार किया जा सकता है, इसके लिए समीक्षा करने के लिए राममूर्ति समिति का गठन किया गया था। और इस राममूर्ति समिति ने अपनी जो रिपोर्ट प्रस्तुत की, अनुशंसाएं की, उसी के आधार पर उन्नीस सौ ईस्वी में राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 में आवश्यक संशोधन कर दिए गए। तो राष्ट्रीय शिक्षा नीति मूलतः 1986 में बनी थी और उसमें संशोधन हुआ था, वो कब हुआ था? उन्नीस सौ बानवे में। उसमें पीवी नरसिंहा राव भारत के प्रधानमंत्री थे, उसमें इसमें संशोधन किए गए थे। और एक कार्यक्रम लागू हुआ था POA, programme of action. Programme of action कार्यक्रम की क्रियान्विति प्रथम जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 में संशोधन हुआ उन्नीस सौ बानवे में, तब पीओए कार्यक्रम को जोड़ा गया था। फिर आती है यशपाल समिति। प्रोफेसर यशपाल हुए हैं, उनकी अध्यक्षता में एक समिति का गठन हुआ था शिक्षा के क्षेत्र में। उस समिति का गठन कब हुआ था? तो ये गठन है उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में गठन हुआ था और उन्नीस सौ तिरानवे में इसने अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की थी। तो इसका कार्यकाल उन्नीस सौ बानवे तिरानवे माना जाता है। यशपाल समिति का गठन उन्नीस सौ बानवे में हुआ, रिपोर्ट प्रस्तुत हुई थी उन्नीस सौ तिरानवे में। ये क्यों प्रसिद्ध है? <clears throat> इसके लिए कारण है बिना बोझ की शिक्षा का सुझाव किस समिति ने प्रस्तुत किया था? तो इसका उत्तर होगा यशपाल समिति। इस समिति ने बिना बोझ की शिक्षा का सुझाव दिया था। इन्होंने एक कथन लिखा था कि भारी बस्ता सिर्फ एक बोझ है, भारी बस्ता सिर्फ एक बोझ है। यह कथन लिखने वाली समिति है यशपाल समिति, जिसके अध्यक्ष थे प्रोफेसर यशपाल। फिर आता है 2005 ईस्वी का समय। इसमें राष्ट्रीय पाठ्यक्रम रूपरेखा को लागू किया गया। एनसीएफ 2005 के नाम से ये प्रसिद्ध है। एनसीएफ 2005 राष्ट्रीय पाठ्यक्रम रूपरेखा, अंग्रेजी में बोले तो national curriculum framework, national curriculum framework 2005 को लागू किया गया। इसकी अध्यक्षता भी प्रोफेसर यशपाल को दी गई थी। जो यशपाल समिति के अध्यक्ष हैं प्रोफेसर यशपाल, उनको ही एनसीएफ के लिए अध्यक्ष बनाया गया था। लगभग सैंतीस सदस्यों की समिति के द्वारा इस पाठ्यक्रम की रूपरेखा प्रस्तुत की गई थी और उसमें मुख्य सुझाव दिया गया था कि पढ़ाई रटंत प्रणाली से मुक्त होनी चाहिए। उसके आधार पर एनसीएफ 2005 लागू हुआ। उसके बाद में 2009 ईस्वी में निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा अधिनियम आरटीई 2009 बनाया गया। 2009 के नाम से ये <clears throat> लागू है। और अब नई शिक्षा नीति 2020 में लागू हुई है। श्री नरेंद्र मोदी जी के प्रधानमंत्रित्व काल में नई शिक्षा नीति लागू हो गई है, जिसमें 1986 की जो शिक्षा नीति है उसमें बहुत सारे परिवर्तन कर दिए गए हैं। क्या-क्या परिवर्तन किए गए हैं इस नई शिक्षा नीति में, उसके बारे में हम एक अलग वीडियो में विस्तार से अध्ययन करेंगे। तो ये प्रमुख शिक्षा समितियां, प्रमुख शिक्षा आयोग, शिक्षा की घटनाएं, शिक्षा की नीतियां, इनसे संबंधित यदि कोई प्रश्न पूछा जाता है तो इनके इर्द गिर्द पूछा जाता है, तो आप इन सभी को इनकी सही तारीखों के साथ, सही घटनाओं के साथ, सही इतिहास के साथ याद कर लें। सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।